नमस्कार दोस्तों मैं सत्विर सिंग एक बाद फिर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल MR Info Tech पे और सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मेरी लास्ट वीडियो का आप सभी ने पसंद किया और लास्ट वीडियो के बेस पे जो मुझे क्यूरीज मिली कमेंट में आज हम लोग उससे रिलेटेड जो कोश्चन्स हैं उनको डिसकस करेंगे साथी साथ मुझे ये भी उमीद है कि आप सभी लोगों ने मॉडरेशन पे वर्क करना स्टार्ट कर दिया होगा या बहुत सारे लोग जो है उसको लास्ट सेज तक पहुँच भी चुके होंगे तो उससे रिलेटेड बहुत सारी आपकी क्यूरीज होगी तो मेरी पूरी कोसस ये होगी कि मैं आपकी मैक्सिमम क्यूरीज को इस वीडियो के थुरू सौग कर सकूँ तो मेरी लास्ट वीडियो में जो maximum question पुछे गए थे उसमें पहला question ये था historical data को लेके question ये था कि जो हमारा historical data का जो mean है वो with practical है या without practical है तो यहाँ पे दो बाते गौर करने के लिए हैं पहला तो ये कि जो हमें CBSC ने historical data provide किया है वो theory के लिए दिया है means without practical दिया है लेकिन जब हम अपने finalization के stage पे आएंगे तो महाँ पे हमें एक reference मिलेगा और वो reference जो होगा जैसे ये आप देख सकते है reference percentage table for higher brackets of marks तो हमें अपने last three years की जो हमारी school की performance रही है उसके base पे हमें ये देखना होगा कि हमारा कोई student 95 से handed की category में आ रहा है या नहीं आ रहा है यानि कि महाँ पे हमें जो है उसका theory with practical दोनों को हमें add करके देखना होगा कि वो student उस category में आ रहा है या नहीं आ रहा है तो ये जो पहला question था बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि हम historical data जो अपना देख रहा है और student के marks के base पे calculate कर रहा है उसमें हम practical marks को include करेंगे या नहीं करेंगे तो अगर हम subject wise moderate कर रहा है तो उस situation में हम theory के marks को ही base मानेंगे means हम्рьे practical को include नहीं करना है लेकिन अगर हम finalize करने जा रहा है तू हम तो अगर पास 3 years की performance को देख रहा है donc उस situation में हमने प्रैक्म प्लस 3 दोनों को add करकर अपने school के last 3 years की performance को देखते हुए major करना होगा क्या हम negative moderation कर सकते हैं कर सकते हैं तो कितनी कर सकते हैं उसकी limit क्या है हम maximum कितना negation में जा सकते हैं तो इसके लिए मैं आपको seat पे लेके चलता हूँ और मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि मैंने यहाँ पे तीन seat ली हुई है पहली seat है tabulation seat subject wise ठीक है तो यह जो subject wise हमारी seat है अगर मैं इसको negation की बात करूँ तो पहले मैं आपको यह बता दे रहा हूँ कि अगर हम यहाँ पे negation करना चाते हैं किसी student के लिए तो यहाँ पे अगर हम negation करते हैं तो उसकी limit है minus 25 means अगर हम किसी की value को घटा रहे हैं तो हम एक कम से कम minus 25 अगर हम इससे ज़्यादा decrease करना चाते हैं तो हम यह नहीं कर सकते हैं यह इसकी limit डी होई है और मैंने आपको बताया था कि plus में positive अगर फीगर में हम increase करना चाते हैं तो हम कितना कर सकते हैं यह मैं आपको last video में बता चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो के एक बाद फिर से देख लिजे मैं आई बटन पर उसका link दे दूँगा एक short way में मैं आपको बता दे रहा हूँ जैसे कि यह सपोच करी यह student है और इस student का class 10 में 18 marks है यह हमने reference लिया economics subject का तो economics 18 marks का होता है तो यहाँ पे इसके 18 marks है same class 11 में इसके 20 marks है 30% moderate करने पे और class 12 में 40% moderate करने पे इसके 26 marks है तो 26, 20, यह हो गया 46 और 46 और 18 यह आपको हो जाएगा 64 तो total theory जो हो गए 64 हो गई अब यहाँ पे यह कह रहा है permissible limit मतलब हम किसना इसमें maximum number add or कर सकते हैं तो हम इसमें 10 marks और add कर सकते हैं यानि यह हो जाएगा 74 अब यह क्योंकि economics through 80 marks का होता है तो यह 74 ही हो रहा है यानि बाकी के 6 marks कहां गए तो class 10 में 80 marks के paper में हमें 24 marks मिलते हैं तो उस 24 में यह 18 marks already पाया हुआ है यानि कि हो 6 marks इसमें less है तो उस 6 marks को हम इसमें include नहीं कर सकते हैं इसलिए उसको deduct करके यहाँ पर कितना बताया है 10 बताया है अबर हम overall 80 की बात करें तो यह 16 होना चाहिए लेकिन यह class 10 के marks को यहाँ पर deduct कर दिया है इसलिए यहाँ यह 10 दिखा रहा है इसलिए maximum जो limit दिखा रहा है कि हम इस student को कितना दे सकते हैं तो अभी हमने इसको already 64 दिया हुआ है और हम इसमें 10 यानि 74 marks इसको और दे सकते हैं लेकिन यह depend करता है कि हम उस student को किस category में रख रहा है और हमें क्या लगता है कि वो कितना उसके लिए deserving है सेम ऐसे ही जब हम subject wise moderate कर लेंगे तो हमें एक और seat मिलेगी tabulation seat for all candidates, all subjects तो यहाँ पे भी हम अपने value को moderate कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे एक चीज़ clear कर देना चाहता हूँ कि जैसे महाँ पे limit थी minus 25 की लेकिन यहाँ पे कोई limit नहीं है यानि कि हम अगर subject wise decrease करना चाहते हैं किसी subject के marks को और महाँ पे minus 25 ही हो रहा है तो घबराने की ज़रुवत नहीं है हम उसको जो overall all candidates all subject वाले option पे जब हम seat पे जाएंगे तो महाँ से हम उसको जो है अपने according deduct कर सकते तो last video में कई लोगों ने comment box में यह question भी पूछा था कि हम maximum कितना marks को deduct कर सकते हैं एक और person का comment भी मेरे पास आया था कि मुझे minus 25 से ज़्यादा number decrease क्योंकि हमने राव मीन extra डाल दी है तो यह चीज़ हम कैसे करेंगे तो इसका solution यह हुआ कि अगर आपको यह करना है तो पहले आप subject wise moderate कर दीज़े minus 25 उसको दे दीज़े और फिर उसके बाद अगर आपको उसमें और ज़्यादा decrease करना है तो फिर आपको tabulation seat all candidates all subject वाले option पर जाना होगा और महां से आप individually जो हर student के उन subjects पर जाके उसको minus कर सकते हैं और अपने हिसाब से category को adjust कर सकते हैं अब यहाँ पर हमें यह देखना है कि permissible mean और moderation की meaning क्या होती है और balance value क्या है बहुत सारे लोगों के comment आए हैं बहुत सारे लोगों ने question पूछा है कि sir यह नहीं समझ में आ रहा कि हमें balance value को किस तरीके से adjust करना है या mean, permissible जो mean है या moderation है उसकी meaning क्या है वो हम किस तरीके से use करेंगे तो इस बात को समझाने के लिए मैं एक काम करता हूँ सबसे पहले हम अपने दोनों seat को one by one देख लेते हैं जैसे यह हमारी जो seat है वो है tabulation seat subject wise candidates यहाँ पर हमने subject wise candidates की list को दिखाया हुआ है मैंने यहाँ पर choose किया हुआ है economics को economics का subject पहले मैंने example में लिया हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर a, b, c, d, कुछ brackets मने हुए है तो यहाँ पर a bracket यानि एक column में लिया हुआ है subject का नाम जो की economics है candidates in the subject यहाँ पर subject के जो candidates है वो 25 है अब suppose करिए school को क्या reference मिला था तो मैंने एक graph figure ले लिया कि मान लेते हैं कि school को 38% का reference mean मिला था ठीक है अब school को यह permission मिली है कि वो plus 5 इसमें add कर सकते हैं तो c, b, c, c, हमें हर subject में यहाँ पर missle mean में 43 यानि plus 5 करके दे रहा है यहाँ पर c, b, c, c, हर subject में आपको permissible mean जो देगा वो plus 5 करके देगा इसका मतलब यह नहीं है कि आप हर subject में plus 5 करेंगे मैंने last में भी यह बात बताई थी कि हम किसी एक subject में या जिन-जिन subjects में अपने students की mean को बढ़ाना चाहते हैं उन्ही subject में हम इसको use करेंगे तो मेरे हिसाब से आप plus 5 plus 5 अगर हर subject में करेंगे तो आपका जो overall average होगा जो आपका last में आपको plus 2 का option दिया हुआ है overall mean का वो आप कभी भी adjust नहीं कर पाओगे तो या तो आप किसी एक subject को उठा लो जो आपका सबसे कम average वाला है और उसी में plus 5 mean कर दो और या तो आप एक काम ये भी कर सकते हो कि आप अपने main main जो आपके subjects हैं या आपको ये लगता है कि जिन subject में आपको school के तरफ से mean कम बिला है आप उन subject में सभी में plus 1 या plus 2 का ratio ले लो कि मुझे एक mean इसका बढ़ाना है या दो mean बढ़ाना है और उसी के हिसाब से आप अपने 5 तक के mean को adjust कर लो बाकी को as it is छोड़ दो automatic आपका जो last का plus 2 वाला mean है वो automatic adjust हो जाएगा और या तो आप किसी एक subject में भी plus 5 कर सकते हैं डिपेंड करता है आपके आपके ऊपर कि आप अपने किस subject की mean को बढ़ाना चाहते हैं किसमें आपको लगता है कि इसका mean कम है और इसको हमें और increase कर देना चाहिए तो रही बात ये ठीक है तो अब जैसे कि मैंने यहाँ पे reference mean मिला है 38 और हमें CBSA की थूरू permission है इसमें plus 5 का तो यह हो गया 43 ठीक अब यहाँ पे total marks कितने हुए तो यहाँ पे 43 multiplied by 38 यह हो गया 1075 अब यहाँ पे एक बात और समझने की है कि यह जो 1075 आ गया यह हो गया हमारा total marks अगर हम plus 5 इस subject में mean को add करके adjust करते हैं तब अब यहाँ पे आपको एक F column दिख रहा होगा जिसमें लिखाया है raw mean raw mean का मतलब यह हो गया कि CBSC ने अपने portal पे हमसे कहा था कि आप अपने student के 11th और 12th के marks upload करिए उस समय किसी के पास historical performance नहीं थी तो समने अपने according जो है एक raw mean डाला तो यह raw mean है मतलब यह वह value है जो economics के subject में हमने student को allowed की थी हमने marks put किये थे और उन marks के बेस पे उन्होंने एक average उसका दे दिया और उस को कह दिया वह raw mean है और उस average के बेस पे number of student यानि कि अगर हम यह कहें कि यह raw mean है 54.24 और student है 25 तो इसको calculate करने के लिए बाद हमारे जो marks आ गए raw marks हो गए वो हो गए 1356. अब इसमें इसमें हमें कितना permission था moderate करने का यहाँ पे दिया हुआ है raw marks के recording अगर हम देखें तो वो था minus 281 और जो moderation given था वो क्या था minus 404 अब permissional moderation यहाँ पे minus 281 कैसे आया तो यह देखें यह e minus g किया हमने e minus g करने का मतलब क्या हो गया यह जो हमारे total marks थे plus 5 add करने के बाद इसमें से हमने यह raw marks को minus कर दिया तो यहाँ आप देख सकते हैं यह 1075 है और यह 1356 है तो जब हम minus करेंगे तो यह negation में जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमने जो marks put किये हैं वो हमारे plus 5 average add करने के बाद भी हमने exit किये हैं बतलब हमने जरुवत से ज़्यादा marks दिये हैं इसलिए वो किस में दिखा रहा है negation में दिखा रहा है अब यहाँ पे आते हैं यहाँ से अब हमारा जो main main जो काम है वो यह है कि देखिए हमारा raw figure यह था plus 5 के बाद यह आया total marks यह आया 1075 अब हम क्या कर रहा है अब हम इसमें moderate कर रहा है moderate करने के मतलब हमने अपने marks को modify किया तो modify करने के बाद हमारा जो reference mean था 38 हमने इसको क्या रखा है 38.08 यानि हमने इसमें changes नहीं की है और हमारे जो student है number of student है 25 इसको जब हम इससे multiply करेंगे 38.08 से तो हमारा जो marks आ रहा है वो कितना आ रहा है 952 ठीक है 952 आ रहा है यानि कि हम जो plus 5 add करके 1075 marks इसमें दे सकते थे लेकिन हमने इसमें extra mean अभी add नहीं की है हमने कितनी दिया है 952 दिया है यानि कि हमारा जो balance हुआ वो कितना हो गया 123 यानि कि जब हम last में all candidates all subject वाली seat पे जाएंगे तो हम अपने हिसाब से individually देखेंगे कि हमें किस student को कितने marks को adjust करना है यानि हमने यहां से अपना जो balance मना लिया वो कितने का मना लिया 123 economics से इसी तरीके से हम चाहें तो किसी subject को उठा ले और उस subject में plus 5 mean add भी कर सकते हैं यह हमारे ओपर depend करता है कि हगर हमें किसी subject का average कम भी ला है तो हम उसको अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं उसका mean बढ़ा के और हम चाहें तो as it is भी रख सकते हैं हम चाहें तो यहां 38 था तो हम यहां पे इसको 43 की जगा 39 या 40 भी ले सकते थे जो हमारा overall average है उसका plus 2 करके हमें जितने marks allowed होंगे हम वही marks जो अपने student में distribute कर सकते हैं यह बास समझने के लिए है अब यहां पे हम यह देख लेते हैं tabulation seat जो subject wise है इसमें सबसे पहले यहां पे कुछ options दिये हुआ है जैसे यह practical के marks हो गए तो economics में इसको 20 out of 20 मिला है यह class 10 के marks हो गए जिसमें इसका 30% हमने component निकाला और इसमें इसके marks 18 हो गए out of 24 class 11 में 30% component निकालने पे इसके 20 आया same class 12 में जो हमने marks put किये वो आया इसके 26 और जो total theory हो गए वो हो गए 64 ठीक है 64 हो गए और permissional जो limit है मतलब हम इसको maximum marks कितने दे सकते हैं 10 अब आप यह कहेंगे कि यह 74 हो गया अगर हम 64 और 10 add करेंगे तो 74 होगा तो बागे के 6 marks कहा गया तो 6 marks इसलिए डिड़क्ट कर दिये गया है क्योंकि क्लास 10 में जो हम 18 marks इसके 30% component निकालने के लिए तो अगर हम 80 का 30% component निकालेंगे तो वो होगा 24 तो यह 24 में 18 पाया है तो CBSC हमें यह 10 के marks में extra marks add करने के लिए allow नहीं कर रहे इसलिए इसलिए इसने यहां से 6 marks को already deduct कर दिया और हमें maximum limited की 10 की यानि अब हम इसका जो moderation देना चाहें तो हम यहां पे अगर हम 10 देंगे जैसे सब्स करिए हमने यहां पे इसका moderation 10 दिया तो यह automatic क्या हो जाएगा 74 और यह grand total क्या हो जाएगा 74 प्लस 20 यानि कि यह हो जाएगा 94 ठीक है तो इस तरीके से हम इसको overall as it is जितना हम चाहें उतना जितना हमें allow उतना भी दे सकते हैं या हम इसको particular किसी category में रखना चाहते हैं हम चाहते हैं कि यह strength जो है हमारे 94 वाली category के लिए नहीं है हमें इसको नीचे करना है तो हम यहाँ पे इसको minus भी कर सकते हैं रिड़क्त भी कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ हमेसा दिहान रखेगा यहाँ पे जब हम negation करेंगे moderate करने के लिए तो हमारी जो limit है वो है minus 25 मिंस हम यहाँ पे minus 25 से ज़्यादा marks को कम नहीं कर सकते अगर हमें 25 से ज़्यादा negation करना हो तो मैंने आपको भी पहले भी बताया था तो इस situation में क्या करना होगा all candidates all subject वारी seat पे जाना होगा और महाँ से हम इसको moderate कर पाएंगे इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ tabulation seat all candidates तो यह हमारा tabulation seat है all candidates all subject वाला यहाँ पे भी आपको एक reference table मिल जाएगा इसमें all candidates हमारे दिये हुआ है जैसे कि हर subject वाई जितने भी candidates हम को multiply कर दिया जैसे माल ली यह 765 है और school को जो mean मिला था वो है 42.6 इसमें 1 plus 2 add कर सकते हैं जो हो जाएगा 44.6 अब हम इन दोनों को जब multiply कर देंगे यानि 765 को multiplied by 44.6 तो हमारा जो overall marks आएगा वो होगा 34,119 ठीक है overall raw mean जो था मतलब जो हमने historical performance मिलने से पहले जो subject के marks डाले थे उसके हिसाफ से अगर हम देखे तो हमने 53.33 raw mean लिया था और उसके हिसाब से हमारे जो marks थे 40,796 फिर हमने इसको इसमें moderation किया हमें कितना permission थी moderate करने के लिए वो थी 6,677 और जो moderation given था वो कितना था? minus 8455 अब जब हमने moderation कर दिया मतलब after moderation मतलब हमने इतना minus करके deduct करके अपने moderation को कहा तक ले आए 42.28 और इसके according जो marks हुए वो कितने हुए 32,341 यानि कि अगर हम इस marks को इस marks से minus करेंगे तो हमारा जो balance होगा वो कितना होगा 1,778 यानि कि इतने marks जो हम अपने student को भी और दे सकते हैं अब कई लोगों ने यह भी question पूछा था जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे balance value की meaning क्या है ठीक है तो मैं आपको यह भी बता दे रहा हूँ कि balance value की meaning क्या है balance value की meaning यह है कि अगर मैं यहाँ पे tabulation seat subject wise अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी देखिए आपको एक balance value मिल रही होगी balance value का मतलब यह हो गया कि यह जो marks थे 123 CBSC ने हमको allow किया था कि हम इस subject में 1075 marks दे सकते हैं लेकिन हमने जो अपना moderate करके marks जो दिये वो दिये 952 यानि हमारे जो इस subject के जो marks बज गया है वो कितने बज गया है 123 ऐसे ही यह calculation कैसे हो रही है mathematics, BST, Physics, Chemistry, English, Hindi, Data Science इस तरीके से जितने भी subjects इस list में आते हैं उनकी जो balance value होगी subject wise उन सारी balance value को वो calculate करके कहा ले जाएगा all candidates, all subject वाली seat पे लेकी जाएगा और यहाँ पे वो total लिखा देगा कि आपके कितना balance हो रहा है ठीक है अब यहाँ से हम अपने student को individually जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे individually हमारा record आ जाएगा student का इस seat पे जहाँ पे उसके roll number मैंने एक random data लिया हुआ है कि यहाँ पे उसका roll number होगा उसका नाम होगा और उसके हिसाब से subject के marks दिये होंगे जिसे यहाँ class 10 का component दिया है यहाँ subject के marks लिखे हुए है यह 11th component, 12th component और total theory कितनी हो रही है वो दिया हुआ है इसके लावा हम इसमें कितना strength को maximum और कितने marks दे सकते हैं और moderation given हम कितना moderation देना चाते हैं ठीक है तो यहाँ पे देखिए अभी जो इसमें marks डले हुए है उसके हिसाब से theory after moderation इसके marks हो रहा है 25 और grand total हो रहा है वो 53 हो रहा है अब यहाँ पे अगर हमें किसे strength के marks को कम करना है तो यहाँ पे अगर आप minus 25 से ज़्यादा value लेते हो जैसे suppose करो अगर मैं यहाँ पे minus 35 भी लेता हूँ तो यह minus negation यहाँ पे एला हुए तो कुछ लोगों के यह question थे कि हम minus में value को दे रहा है तो वो ले नहीं रहा है तो महाँ पे जो आपके subject wise seat है महाँ पे आप minus 25 ही deduct कर सकते हो लेकिन जो यहाँ पे आप next seat में आओगे all candidates all subject वाली seat पे तो यहाँ पे आप अपने according जितना चाहें उतना deduction कर सकते हैं तो यह भी मेरे ख्याल से बास समझ में आ गई होगी कि बहुत सारे लोगों की problem थी कि यहाँ पे balance value की meaning क्या है तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को balance value की meaning भी बता दी तो यहाँ पे हमने पांच क्यूरी देख ली कि permissal mean या moderation की meaning क्या है negative moderation क्या है subject क्या है, historical data क्या है इसके लावा हमने यह भी देख लिया कि balance value की meaning क्या है अब यहाँ पे आते हैं finalization वाले में कि जब हम finalize करेंगे तो महाँ पे moderation की mean क्या है और महाँ पे finalization का मतलब क्या हुआ तो इसके लिए मैं एक बार finalization वाली seat open कर लेता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं reference जैसे हम finalization वाले option पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें एक option बिल जाएगा reference percentage table for higher brackets of marks इसमें आपका 95 से लेके 100 तक के जो percentage मन रहा है students के CBSC आपके last three performance पे यानि जो past three years रहा है आपकी school में कितने student ऐसे हैं जो 95 से 100% के category में रहते हैं उसके बेस पे वो आपको एक अपना एक raw figure दे देंगे जैसे अभी मैंने यहाँ पे 00 सब में लिया हुआ है तो आपके school का अलग होगा suppose करी आपके 97 से 98 के बीच में यानि 97.1 से लेके 98 के बीच के जो percentage परसेंटाइल है वह मांदि यह दो student है सेम ऐसे ही यहाँ पर एक student है तो जब हम अपना overall record यहाँ से देखेंगे particular किसी student का तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको total marks मिल जाएंगे उस student के जैसे यहाँ पर total marks दिया हुआ है 290 तो suppose करिए अगर उसके marks 475 से जादा है तो 475 से जादा होंगे तो वो 95 category में आ जाएगा तो हमें यह ensure होना होगा कि उस condition में यहाँ पर 1 है या 0 है अगर यहाँ पर 0 होगा मतलब आपको उस student के marks को कम करना होगा और अगर आपके school को कुछ data मिला हुआ है जैसे 1, 3, 5 तो उतन नमबर आफ इस student को आप उस category में रख सकते हैं लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज और दिहान देनी है कि जब हम यह चीज देखेंगे इन marks में हमारा grand total निकल ला है और यहाँ पर grand total का मतलब क्या है theory plus practical इसलिए मैंने आप से कहा था कि जब हम data को finalize करेंगे तो finalization के समय हमें जो अपमारी historical data मिली हुई है उसमें जो हम marks देखेंगे जो हम grid देखेंगे वो हम देखेंगे theory with practical इसलिए मैंने आप से कहा था कि यहाँ पर हमें theory with practical उस situation में देखना होगा जब हम अपने data को finalization mode पे लेकी जाएंगे तो यह finalization का step है तो हमें अपने finalize करने से पहले अपने category को देख लेना है हमें यह match कर लेना है कि हमारे उतने number of 20 उस category में आए साथी साथ दिखें यहाँ पे CBC की तरफ से साफ साफ लिखा हुआ है please ensure that you do not exceed above limits for high achievers of your school मतलब हमारे school के जो high achievers हैं उन्होंने जो list दी है उस list से exceed ना करें इस चीज को हमें ensure करना होगा इसके बद आपको एक फिर से reference table वाला option मिल जाएगा जिसमें आपके all candidates लिखे होंगे overall reference mean लिखा होगा कितना आपको permission है granted है वो मिला होगा इसके लावा overall total marks कितना हो रहा है और आपका यहाँ पे raw mean क्या था raw marks क्या था और फिर आपने उसको moderate जो given किया moderate किया तो moderate करने के बाद mean कितना मना और total marks किया होगा जो मैंने आपको और लेड़ी पहले समझाया हुआ है finalization से पहले एक चीज़ किलिए कर दीजेगा कि आपका यहाँ पे जो balance amount है वो zero हो जाए या उसके close हो ठीक है ना क्योंकि यह अगर negation में होगा तब भी आपका finalization नहीं होगा ठीक है और अगर यह आपका positive होगा तो finalization हो जाएगा लेकिन वो marks अपने student में distribute कर सकते थे इसलिए कोसिस यही करिएगा कि यहाँ पे जो marks हो वो आपकी क्या हो जाए जीरो हो जाएगा और रही बात अगर हम tabulation seat की बात करें subject wise तो subject wise यहाँ balance जीरो मत करिएगा क्योंकि अगर हम यहाँ पे जीरो करते जाएगे सारे में तो हमारा overall mean बहुत बढ़ जाएगा और हमें adjustment में बहुत problem होगी इसलिए यहाँ पे या तो आप हर subject में 11% का mean ले लीजे बढ़ा लीजे जैसे यहाँ 38 है तो आप 39 कर लो reference वाले में और 39 के base मतलब 11% बढ़ा लीजे अपने mean major subjects में या आप as it is रखिए और जो आपके सबसे lowest mean है जिस subject का उसको plus 5 कर दीजे मतलब आपका यहाँ पे जितना balance बचेगा आप अपनी इस seat पे यानि all candidates all subject वाले seat पे जाके उतने marks को distribute कर सकते हैं और जब आप finalization में जाएगा तो यहाँ पे कोसिस करिएगा कि आपका यह marks यानि कि यहाँ पे जो balance value है वो 0 हो इसके बाद एक क्योरी और भी आई थी बहुत सारे लोगों के कि ऐसे school जिनके पास 10 या 10 से less student है वो क्या करेंगे तो CVSC ने यही कहा है कि उनके लिए जो subject wise mean है वो mandatory नहीं है उनको के वल overall जो mean है उसी को follow करना है करने में ज़्यादा आसानी रहे तो यह मैं कहूंगा कि जैसे सभी लोग कर रहे हैं उसको आप उसी तरीके से prepare करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर मेंट रहेगी अगर आप अपने चैनल पर new user है तो चैनल को subscribe जरूत करें वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like जरूत करें और इस वीडियो को maximum लोग के पास share करें ताकि जो भी schools या जो भी teacher जो है moderation के work को implement कर रहे हैं या जिनको भी इस work में problem आ रही है उनकी ज़्यादा से ज़्यादा उनका support हो सके तो इसी उमीद के साथ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा जैहिन जैवाट